प्रुदय कमल मध्ये राजितं निर्विकल्पं सद सद खिल भेदाती तमेक स्वरूपं प्रकृति विकृति शून्यं नित्यमानंद रूपं प्रकृति विकृति शून्यं नित्यमानंद रूपं विमलपरमहंसं रामक्रिष्नम् भजामहा विमलपरमहंसं रामक्रिष्नम् भजामहा इदानीम् परमहंसह स्वस्य युवकभक्तानाम विशये संलापं आरब्धवान स्वी रामक्रिष्नम् गिरीशादीन ध्यानसमये अमीशाम् युवकानाम् सर्वानी लक्षनानी दृष्टवानस्मी ग्रुहादी संपद्विशयक विचारह एतेशु नास्ति पत्नी सुखस्य आशा एतेशाम्हृदये नास्ति ये विवाहिताह संति ते पत्न्यासाकं न संविशंतस संति सत्यम किम इत्युक्ते यावत पर्यंतं रजो गुनहा गत्वा सत्व गुनहा न आगच्छति तावत पर्यंतं भगवति मनहा स्थिरम न तिष्ठति तस्मिन प्रीतिही न जायते तम साक्षात कर्थुम् न शक्यते गिरीशह भवान मह्यं आशीर्वादं कृतवानस्ति स्वी रामकृष्णहा कुत्र किंट्टु उक्तवानस्मि यथार्थव्याकुलता अस्ति चेत सहा लभ्यते इति एव मुक्त्वा परमहं सहा आनंदमयी इति उद्गारं कृत्वा समाधिस्थः अभवत। बहुकाला नंतरं किंचित प्रकृतिस्थः भूत्वा एते युवकाहा सर्वे कुत्र इति अवदत। मास्तरेन आनीतं बाबुरामंच अन्यान भक्तांच प्रति निर्निमेशं पश्यन्नस्ति इतोपी प्रेमोन्मत्तह सन्नेव नूनं सचिदानंदह एव उत्तमह किंटु कारणानंदह इति अब्रवीत। एव मुक्त्वा परमहंसह गायन्नस्ति इदानी मया सम्यक अवगतं। इत्तमह किंट। झाल झाल